कहने का मेरा मतलब यह है कि अगर आपका अप्लिकेशन का मतलब एक awareness करना है market में अपने application को आपको brand बनाना है देखो promotion का मतलब यह नहीं होता है कि आपके application पे सिर्फ users आए promotion इसलिए भी लोग करते हैं ताकि आपके application का जो brand value वो market में बड़े awareness करने के लिए भी promotion किया जाता है कि बाद सबसे ज्यादा टेंशन होती हमें कि हम उस application को promote कैसे करेंगे कहां करेंगे और मतलब किसके पास जाएंगे या फिर किसी marketing agency के पास आप जाते हो तो वहाँ पर कितना amount लगने वाला है बहुत सारे से question application बनवाने के बाद आपको ऐसे question से जिनको face करना पड़ता है आपको जिनका answer आपको ढूड़ना पड़ता है और वो answer से आप Google पर ढूड़ते हो या फिर YouTube पर find करते हो कि आप अपने application को promote कैसे करोगे ठीक है वैसे seven strategy के लिए फिर seven point में आपको इस video मैं ऐसे बिल्कुल free of cost बताने वाला हूं free of cost मेरे points जो मैं आपको बता रहा हूं ठीक है but promotion करने के लिए आपको पैसा जरूर लेगा ठीक है पर ये seven points को अगर आप follow करते हो क्योंकि promotion करने के बहुत तरीके होते है ठीक है सिर्फ एक ही way नहीं है कि आप किसी YouTuber से promote कर आ ले रहे हो या फिर Google Ads वेगरा Facebook Ads रन करके आप अपने application पे जो वे है वो है आपको अपने application को basically ये सब के साथ होता है कि जब वो अपने application बनवा लेते हो तो आप अपने friends family सब के साथ शेयर करते हो फर्स्ट वे है ये और फर्स्ट वे है इसलिए है क्योंकि application बनने के बाद हम सबसे पहले अगर शेयर करते हैं किसी को वह तो हमारी family होते हैं और यहीं होते हैं जो आपको सबसे ज़्यादा करते हैं पर मैं प्रोमोशन करने के वेज बता रहा हूँ खैर मैं दी मोटिवेशन की तरफ नहीं लेके जाओंगा आपको बड़ क्यूंकि बखस वेगरा यह बहुत निगाल के देंगे कम्यां वेगरा बहुत सब्सक्राइब होते हैं उस पॉइंट को हम छोड़ते हैं आप स्टोर गूगल प्ले स्टोर पे या फिर आयोस के आप स्टोर पे अप्स सर्च ऑप्टिमाजेशन का यूज करके यानि कि अपने अप्लिकेशन के अंदर डिस्क्रिप्शन स्ट्रॉंग डाल गे और उसका टाइटल वेगरा अच्छे से डेकोरेट करके स्क्रिन प्रोमोट करने के लिए ठीक है यह सेकंड फ्री है यह वे बिल्कुल फ्री है फर्स्ट वाला भी फ्री ही था जहां पर आपका पैसा नहीं लगने वाला है बस लॉजिकली आपका तोर असर दिमाग खर्चा होगा ठीक है थर्ड वे की तरफ बढ़ते हैं गेट मोर यूजर आपका जो आप्लिकेशन है ठीक है उसका आपने कुई ऐसा प्रोमो वीडियो नहीं बनाया है या फिर उस कुछ आपने एत्राक्टिव बैनर्स प्रींशॉट्स नहीं बनाया है जिनको आप सोचल मीडिया प्लैटफर्म पर प्रोमोट कर सकते हो तो वहां पर आपके पास एक यह option बचता है, कि आपका application जैसा है, वैसे ही आप Google Ads को आपको बताई होगा, वहाँ पे आप लिंक डाल के, मतलब अपने आप को सीधा प्रोमोट कर सकते हो, अप स्टोर पे ही, ठीक है, मतलब अगर को यूजर सर्च करेगा, उससे रिलेटेट टैक कुछ सर्च करेगा, ज यहाँ पे आपने application को डाला हुआ है, जैसे अगर आपने iOS पे डाला है, तो iOS का platform है, जैसे जहाँ पे हम डालते हैं application को, जैसे Google Play Store का Google Console है, ठीक है, iOS के आप आप स्टोर पे डाल रहे हो, तो जो अकाउंट पर खरीद के आप डालते हो, अपने application को वहीं पे, मतलब अप्शन रहते हैं promotion करने के लिए, तो वहाँ से आप promote कर सकते हो, अपने application को, ताकि अगर को user search करे, उपर कुछ लिखे, आपके application से related, कुछ tag search करे, तो वहाँ पर आपका application उनको first or second number में मिल जाए, ठीक है, यह third way है, और यह paid way है, अब बात करते हैं fourth way, जो बहुत important है, और इसके लि जीख लोगे सिर्फ 59 रुपेज में, ठीक है, और 59 रुपेज में यह fourth way complete हो जाएगा, आपका, कहने का मेरा मतलब यह है, कि अगर आपका application का, मतलब एक awareness create करना है market में, अपने application को आपको brand बनाना है, देखो promotion का मतलब यह नहीं होता है, कि आपके application पे सिर्फ users हैं, promotion मतलब ज्यादा भविश्य में आपको बाद में promotion के लिए पैसा ना लगाना पड़े, उसके लिए आप मेरा template का join button हिट किजए, जो subscribe button के भाजो में दिया हुआ है, उस पर हिट करके आपको सारी चीज़े वहाँ पर सीखने को मिल जाएंगी, खैर, fourth point पे आप क्या कर सकते हो समझ के चले कि आपका जो application है, उससे related content बनाके, videos, poster, banners वगरा बनाके, आप social media platform पे promote कर सकते हो, Instagram, Facebook, Twitter, ऐसे बहुत सरे platform है, ऐसे बहुत सरे websites भी हैं, जहाँ पर promote कर सकते हो, ठीक है, यह fourth way है, यह भी paid है, fifth way है, reach a larger audience through influencer marketing, जो YouTubers होते हैं, या फिर जिनके बहुत जादे followers हैं, Facebook पे, Instagram पे, उनके through, अगर वो आपके application के category के लिए fit है, वो influencer, मतलब उसके पास अच्छे कासे followers है, और आपका application उसके जो followers, जैसे कोई, होता है, कोई gym के बारे में बताता है, और उसके followers 1 million है, तो वहाँ पे आप अपने gym, मतलब fitness वाला application आप उनसे promote करा सकते हो, ठीक है, अ आपको, मतलब किसी influencer को hire करने से पहले, उनको अपने application देने से पहले, उसको amount देने से पहले, ये सोचो कि आपके application के लिए, क्या वो बंदा fit है, क्या वो जो उसकी category है, वो वहाँ से जो audience आएंगे, आपको मिलेंगे, क्या वो install करेंगे, वो use करेंगे, या नहीं करेंगे, क तो ये हो गया, किस influencer से marketing कराने का way, ये paid है, ठीक है, हाँ, ये free है, six point, set up referral program, मतलब ये हो गया, कि जो आपके पास already users है, उन users से भी और users आ सकते हैं, अगर आप referral program रख देते हैं, यानि कि आपके application के कुछ premium features, आप उनको one month, two month के लिए, free of cost दे दीजे, और उन्हें कहिए, क आपको कुछ, उनको वो आपके लिए work करेंगे, मतलब कुछ 10, 20, 50 user का target रख दीजे, कि 50 users, अगर आप 50 लोगों को refer करते हो, अगर वो install करते हैं, तो आपको हमारे application के कुछ premium features, free of cost, provide हो जाएंगे, one month, two month, three month के लिए, ठीक है, ये sixth way है, और ये बहुत फ्री of cost है, seventh way है, seventh way बहुत ही जादा interesting है, boost app downloads with an SEO optimized website, अब क्या होता है दोस्तों, कभी-कभी जब हम Google Play Store पे भी हमने बहुत महनत मुशक्कत कर ली application को, application का app store optimization करने के लिए description अच्छा डाला, tagging अच्छी डाल दी, short description अच्छा डाला हमने, thumbnail भी बहुत अच्छा डाला है, thumbnail से मेरे मतलब स्क्रीन और title भी हमने बहुत अच्छा डाल दिया है, पर होता है कभी-कभी ऐसा होता है, कि नहीं हो पाता है, वो rank नहीं कर पाता है, तो उस scenario में आपको क्या करना है, कि website, आप अपने application का website ready करो, और उस website में complete data fill करो, उस website को promote कर दो, और उस website का SEO strong करो, क्योंकि क्या होता है, तो आपके website का SEO आपने strong रखा है, तो आपका website rank में आएगा और वहां से भी बहुत जादा चांसे से कि आपके जो users, मतलब आपको वहां से users मिल जाएंगे, अपने खुद के application के लिए, आयोग दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है, और ये 7th पॉइंट्स अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं, तो चैनल को सब्स्राइब करें जाएंगे, दोस्तों मैं थे नेक्स टोडियो में